Welcome all of you, आप सभी का स्वागत है आपके इस YouTube channel AD Singh physics के अंदर। हमने लास्ट लेक्चर्स के अंदर पैरामीटर्स को कंप्लीट किया था। आज हम जो हम पढ़ने वाले हैं नेटवर्क थ्योरम, जाल प्रमेय, नेटवर्क थ्योरम। आने वाले लेक्चर्स के अंदर हम थ्योरम्स पढ़ेंगे जो नेटवर्क, जो जाल प्रमेय को प्रदर्शाएगी। सबसे पहले हमारे पास थ्योरम आती है अध्यारोपण प्रमेय, superpostion theorem. सेकंड हम पढ़ेंगे थेवेनिन प्रमेय, थेवेनिन थ्योरम। थर्ड हमारी है नोटन प्रमेय, नोटन थ्योरम। और लास्ट जो फोर्थ प्रमेय आती है, थ्योरम आती है पारस्परिक थ्योरम, रिसिप्रोसिटी थ्योरम। ओके, तो ये चार तरीके की हमारे पास थ्योरम आती हैं और यह थ्योरम एग्जाम में मोस्ट इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट पूछी जाती है और इनसे संबंधित क्या पूछे जाते हैं, न्यूमेरिकल्स पूछे जाते हैं। ओके, तो आज हम जो पढ़ने वाले हैं superpostion theorem, अध्यारोपण प्रमेय। ओके, तो प्लीज आप देखिए, अब देखिए अध्यारोपण प्रमेय, superpostion theorem, स्टेटमेंट क्या है इसकी। स्टेटमेंट सबसे पहले अपन कंसीडर करेंगे, उसके बाद जो बने हुए डायग्राम्स हैं उनके बाद सर्किट जो हमारे पास डायग्राम है, नेटवर्क हैं, हम उनके बारे में चर्चा करेंगे। ओके, तो सबसे पहले क्या कह रही है अध्यारोपण प्रमेय, superpostion theorem क्या कह रही है, यदि किसी रेखीय प्रतिबाधाएं के जाल में दो या दो से अधिक जनरेटर्स हों, जनित्र हों, तो उसके किसी बिंदु के अवयव में प्रवाहित धारा का मान उन सभी धाराओं के क्या होता है, योग के बराबर होता है। कहने का मतलब किसी नेटवर्क के अंदर जनरेटर्स हों और उसके अंदर जो टोटल धाराएं हैं, मान लीजिए इस, इस परिपथ के अंदर मेरे पास I one और आई टू धाराएं हैं, वो कह रहे हैं कि I one धारा का योग आई टू धारा के योग का टोटल क्या होगा, बराबर होगा। यानी हम I one I to करें, अगर दोनों का अलग अलग से निकालें और टोटल हमारे पास क्या होगी, टोटल ऊर्जा धाराओं के योग के बराबर, जो कि प्रत्येक जन, यहां पर एक कंडीशन दी गई है, जो कि प्रत्येक जनित्र के कारण प्रवाहित होती है, यानी एक एक जनरेटर्स के कारण, यानी यहां पर फर्स्ट और यहां पर सेकंड। ओके, अपन डिटेल में पढ़ेंगे इसकी स्टेटमेंट इसकी इस तरीके से कहा गया, according to this theorem two and more generators source of electromagnetic field are connected in network of linear impedance, एक रेखिक प्रतिबाधा के रूप में है, then current are flowing through elements any point equal the sum of all current. यानी कहने का मतलब कि कुल धारा का योग किसके होगा, जनित्र में प्रवाहित धाराओं के योग के बराबर। और यहां पर कंडीशन है due to each generator when the other generator रिप्लेस्ड इंपीडेंस, यानी हम दूसरे जनित्र की प्रतिबाधा को यानी आंतरिक प्रतिबाधा को क्या करें, हम प्रतिस्थापित करें और रिप्लेस्ड कर दें। ओके, तो क्या कहा है इसने कि यहाँ यदि कि रेखीय प्रतिबाधा जाल में दो या दो से अधिक हमारे पास क्या हो, किसी बिंदु के धारा प्रवाहित हो तो उसमें धारा का मान धारा टोटल धाराओं के योग के बराबर यानी टोटल करंट के सम के बराबर हमारे पास प्राप्त होगा। ओके, अब देखिए आप फिगर के बारे में देखिए, फिगर क्या कह रहा है। अब मेरे पास एक नेटवर्क है, एक जाल है, जाल के अंदर E और E1, E1 and E2 क्या है मेरे पास, वोल्टेज हैं, जनित्र हैं। ओके, I1 धारा है, I2 धारा है, Z1, Z2 और Z3 क्या है मेरे पास, प्रतिरोध हैं, प्रतिबाधाएं हैं। ओके, अब देखिए हमने डेफिनेशन के अंदर क्या किया, अब हमें एक बात प्रूफ करनी है कि हमें इस थ्योरम के अंदर प्रूफ क्या करना है। सबसे मेन मुद्दा, सबसे मेन बात कि हमें प्रूफ क्या करना है। ओके, तो हमें प्रूफ क्या करना है, सबसे मेन मुद्दा जो हमारे पास आता है कि सर हम थ्योरम तो कर रहे हैं परंतु थ्योरम को प्रूफ किस तरीके से करना है। कहने का मतलब अब मैंने इसको पहले जनित्र के रूप में जोड़ दिया, यानी यदि E1, यदि मेरे पास क्या हो, E1 जनित्र जुड़ा हो केवल, ओके, और सेकंड थर्ड थर्ड फिगर के अंदर केवल E2 जनित्र जुड़ा हो, यानी मेरे पास जो प्रवाहित जो स्रोत है, जो मेरे पास परिपथ में स्रोत है, केवल E1 माना जाए और E2 माना जाए, और यदि इन दोनों के धाराओं का योग इस धाराओं के योग के बराबर आता है तो ये क्या कहेंगे, superpostion theorem, अध्यारोपण का सिद्धांत। ओके, तो यहां पर हमें प्रूफ क्या करना है, I1 dash, यहां देखिए I1 dash plus I1 double dash, यानी I1 dash I1 double dash का मान किसके बराबर हो, I1 के बराबर हो, तो हम क्या कहेंगे, अध्यारोपण का सिद्धांत प्रूफ होता है। और या अपन देखें I2 dash proof कर दो या I2 double dash I2 के बराबर हो, दोनों में से कोई भी प्रूफ कर दो, हमें इस थ्योरम को प्रूफ करने में ये रिलेशन रखना पड़ेगा। ओके, तो क्या कहा इसने, इसने कहा कि पहले जनित्र में धारा दूसरे जनित्र में धारा टोटल धारा के योग के बराबर, दूसरे में पहले में दोनों के योग के बराबर। ओके, तो हमें ये प्रूफ रिलेशन को प्रूफ कर देंगे तो हम ये कह सकते हैं कि अध्यारोपण का सिद्धांत प्रूफ होता है। एक थ्योरम है, इससे संबंधित न्यूमेरिकल्स पूछा जाता है, इससे संबंधित डायरेक्ट थ्योरम पूछी जाती है कि superpostion theorem kya hai उसको सिद्ध कीजिए, और साथ ही नीचे एक एग्जाम्पल दिया होता है, सिक्स मार्क्स का एग्जाम जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में डायरेक्ट पूछा जाता है। ओके, तो हमने आज स्टेटमेंट पढ़ी है, स्टेटमेंट के साथ साथ हम डेरिवेशन को प्रूव करेंगे। सबसे पहले हम फिगर फर्स्ट, फिगर सेकंड और फिगर थर्ड के बारे में चर्चा करेंगे। ओके, तो देखिए प्लीज किस तरीके से।
अब देखिए अकॉर्डिंग टू फिगर फर्स्ट, अब देखिए वी विल प्रूव, हम क्या प्रूफ करेंगे, हमने प्रूफ करना भी दिखाया था आपको, I one dash plus I, I one double dash is equal to I one, हमें ये रिलेशन को प्रूफ करना है। ओके, तो अप्लाइंग, हम फिगर फर्स्ट की बात कर रहे हैं, figure first apply Kirchhoff law KVL, अब, अब इसको शॉर्टकट के अंदर केवीएल कहेंगे, Kirchhoff voltage law. Okay, in कौन से, अब देखिए फर्स्ट फिगर के अंदर देखिए मेरे पास दो क्या बन रहे हैं, लूप बन रहे हैं। In first loop, in first loop, loop number first और लूप नंबर सेकंड। पहले वाले फिगर के अंदर मेरे पास दो लूप बन रहे हैं, फर्स्ट और second. Apply KVL in first loop, तो क्या होगा, किरचॉफ का पहला द्वितीय नियम लाना है, केवीएल लगाना है। केवीएल क्या होता है किसी लूप के लिए। अब देखिए यहां पर क्या होगा, धारा यहां से बह रही है I one Z one, क्या होगा, कुल धाराओं कुल वोल्टेज का योग किसके बराबर होता है, ओके, तो I one Z one plus क्या होगा, I one Z one, पहले वाले लूप के अंदर बात कर रहे हैं, तो यहां क्या आएगा, I one में से आई टू गया, यहां पर क्या गया, I one में से आई टू गया, I one plus I one minus का I two Z three equals to E one, यानी पहले वाले लूप की बात कर रहे हैं अपन। ओके, पहले वाले लूप की बात कर रहे हैं, तो ये हमारा पहला लूप है। पहले लूप के अंदर केवीएल की इक्वेशन सोल्व कीजिए, I one Z one plus I one Z three minus का I to Z three. Okay, तो ये क्या आ जाएगा, ई वन। अब देखिए I one common है, Z one plus Z three minus का I two Z three equal to E one, समीकरण नंबर फर्स्ट, समीकरण नंबर फर्स्ट मेरे पास प्राप्त हुई। ओके, फिगर फर्स्ट की बात कर रहा हूं, मैंने पहले लूप के अंदर केवीएल लो लगाया है। अब applying, apply KVL in second loop, किसमें लगाना है, सेकंड लूप के अंदर केवीएल लगाइए आप। सेकंड लूप के अंदर क्या होगा, माइनस का आई टू, क्या आएगा, माइनस का I two Z two plus I one minus I two Z three equals to E two. E two क्या है, इस लूप की वोल्टेज के बराबर होगा। ओके, तो ये मेरे पास क्या आया, इक्वेशन आई। अब इसको सोल्व कीजिए आप, I two Z two plus I one Z three minus का I two Z three is equal to E two. Okay, अब देखिए कॉमन क्या आ रहा है मेरे पास, माइनस का I two Z two plus Z three, okay, plus I one Z three equal to E two, equal to E two मेरे पास क्या हो रहा है यहां पर प्राप्त हो रहा है।
ओके, E2 मेरे पास यहां पर प्राप्त हो रहा है। अब I1 को पहले लिखिए आप, सीरीज के अंदर लिखना है हमें I1 Z3 minus का I2 Z2 plus Z3 is equal to E2, समीकरण नंबर दो। समीकरण नंबर हमारे पास कौन सी प्राप्त हुई, दो नंबर इक्वेशन, कहां पर, फिगर फर्स्ट के अंदर। ओके, ये हम फिगर फर्स्ट की बात कर रहे हैं, हमने केवीएल लो को क्या किया, अप्लाई किया। अब हमें कैलकुलेट क्या करना है यहां से, अब हम यहां से I1 को कैलकुलेट कर लेंगे। क्या कर लेंगे, I1 को कैलकुलेट। देखिए सबसे पहले इसको पैटर्न समझिए, इसको करेंगे कैसे, आने वाले थ्योरम्स भी हम करने वाले हैं। इसको करने का बेस्ट तरीका बता रहा हूं आपको। अब हमने दोनों लूप में से या तो आप I1 calculate कर लो, ये तो कंबाइन लूप है, ओके, इसको मैंने E1 से जोड़ दिया, इसको मैंने E2 से जोड़ दिया। अब देखिए होता क्या है, अब मैं आपको अलग कलर से शो कर रहा हूं यहां पर, अब गलती ना हो इसके लिए। अब सबसे पहले देखिए आप यहां पर मैं आपको बता रहा हूं कि अगर कंबाइन लूप है तो आप या तो यहां I1 calculate कर लो या I2 कर लो, ओके, या आप यहां पर I1 dash calculate कर लो या I2 dash calculate कर लो, और यहां पर या तो I2 double dash कर लो या I2 या I2 dash कर लो या I2 double dash कर लो। ओके, तो ये हमारे पास कैलकुलेशन कर सकते हैं अपन, क्या कर सकते हैं यहां पर कैलकुलेशन अपन कर सकते हैं। अब देखिए यदि हम I1 वाले रिलेशन को प्रूफ कर रहे हैं तो यहां पर I1 calculate करो, ये I1 करो, ये I2 करो, इन दोनों का सम यदि इसके बराबर तो हम क्या कहेंगे, अध्यारोपण का सिद्धांत प्रूफ होता है। और ये कैलकुलेट कर लो, ये कैलकुलेट कर लो, इन दोनों का जोड़ यदि I2 के बराबर आए तो हम क्या कहेंगे, अध्यारोपण का सिद्धांत कैलकुलेट हो रहा है। हमें दोनों कैलकुलेशन करने की आवश्यकता नहीं है, आप यहां से I1 निकाल लीजिए और यहां से I1 dash और यहां से I1 double dash, और हम ये दोनों बराबर रखें। यदि हमारा रिलेशन I1 के इक्वल आ रहा है तो हम ये कहेंगे कि हमारा अध्यारोपण का जो प्रमेय है वो प्रूफ होता है। ओके, तो मुश्किल नहीं है, मैं फिर कह रहा हूं मुश्किल कोई भी चीज नहीं है, सिर्फ हमें सिर्फ इसको बड़े ही ध्यान से करना होगा। ओके, अब देखिए हमें I1 की वैल्यू को कैलकुलेट करना है। I1 calculate करने के लिए क्या फंडा होगा, अब यहां पर मैट्रिक्स का यूज लेंगे, डेल्टा निकालेंगे। क्या निकालेंगे, डेल्टा। हमने लास्ट के लेक्चर्स के अंदर I1 को निकालने का पैटर्न देखा था। डेल्टा किस तरीके से निकलेगा, अब आज I1 I2 series के अंदर है, I1 I2 है, तो हम यहां पर इनके बीच के कोफिशिएंट निकाल सकते हैं, मैट्रिक्स बना सकते हैं। देखिए Z1 plus Z3, यहां पर माइनस का Z3 minus का Z2 plus Z3, यहां क्या आ जाएगा Z3। Okay, तो ये मेरे पास आ गई वैल्यूज, ये मेरे पास क्या आ गई वैल्यूज।
ओके, तो ये मेरे पास क्या आ गई वैल्यू, यहां देखिए आप Z3 इधर आएगा, Z3 और ये मेरे पास आ गया माइनस का Z2 plus Z3। Okay, ये वाली इक्वेशन समीकरण एक व दो से मेरे पास इस तरीके की मैट्रिक्स पता होगी। ओके, इस मैट्रिक्स को खोलिए आप, डेल्टा खोलिए आप, Z1 plus Z3, Z1 plus Z3 किस तरीके से खोलते हैं इसको, Z1 plus Z3 को। अब देखिए Z1 plus Z3 minus का, माइनस का, अब मल्टीप्लाई करना आपने, माइनस का Z2 plus Z3 minus यहां पर Z3 और यहां पर Z3, okay, ये माइनस का है। ओके, तो ये क्या हो जाएगी यहां पर देखिए Z1 plus Z3 minus इधर आया Z2 plus Z3, यहां Z3 की square minus minus plus, okay, minus minus plus. खोलिए इक्वेशन को, क्या आएगा Z1 Z2 Z1 Z3 Z3 Z2 plus Z3 की क्यूब और यहां Z3 की स्क्वायर, Z3 की स्क्वायर और यहां भी Z3 की स्क्वायर। ओके, तो Z3 की हमारे पास क्या हुई, स्क्वायर प्राप्त हुई। ओके, तो हमने यहां से इस इक्वेशन की सहायता से इसको स्क्वायर जो हमने कैलकुलेट किया था वो हमारे पास प्राप्त हुई। अब देखिए यहां पर ऑलरेडी माइनस है, माइनस है तो सारे क्या होंगे यहां पर माइनस होंगे, सारे क्या होंगे यहां पर माइनस के होंगे। ओके, तो यहां देखिए Z3 से Z3 cancel, मेरे पास जो Z delta बना माइनस का Z1 Z2 Z1 Z3 Z3 Z2। Okay, equation number third, equation number मेरे पास क्या हुई, थर्ड प्राप्त हुई। फर्स्ट इक्वेशन के अंदर हमने केवीएल लूप लगाया, सेकंड इक्वेशन के अंदर हमने क्या लगाया, फिर केवीएल सेकंड लूप के अंदर और थर्ड के अंदर हम डेल्टा की वैल्यू को हमने कैलकुलेट किया। ओके, डेल्टा की वैल्यू को हमने क्या किया, कैलकुलेट किया। अब देखिए अब क्या करेंगे हम, अब देखिए हम I1 को कैलकुलेट करना चाहते हैं, किसको, I1 को। तो I1 किस तरीके से कैलकुलेट होगा, I1 का फॉर्मूला क्या होगा, डेल्टा वन में से डेल्टा क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। अब डेल्टा वन किस तरीके से कैलकुलेट होगा, डेल्टा वन कैलकुलेट करने का आपको लास्ट लेक्चर में बताया था कि हम पहली रो को छोड़कर E1 E2 लिख देंगे। यदि हम डेल्टा वन कैलकुलेट करना हमें, तो डेल्टा वन क्या आएगा, E1 E2, यानी पहली रो को हमने इस तरीके से छोड़ दिया और बाकी के सेम एलिमेंट, माइनस का Z3 minus का Z2 plus Z3। Okay, इसको सोल्यूशन करेंगे, इसको हल करने पर क्या आएगा मेरे पास, इसको हल करने पर क्या आया मेरे पास, माइनस का, यहां माइनस का E1 Z2 plus Z3 और यहां आ जाएगा E2 Z3 positive. Okay, तो ये मेरे पास आई किसकी, डेल्टा वन की वैल्यू, डेल्टा वन की मेरे पास आई वैल्यू। अब हम क्या कैलकुलेट करना चाहते हैं, अब हमें I one calculate करना है, किसको, I one को कैलकुलेट करना है। ओके, तो देखिए आप I one किस तरीके से आएगा, I one delta one upon delta. Okay, delta की वैल्यू कितनी है डेल्टा वन की, माइनस का E one Z two plus Z three plus E two Z three upon के अंदर क्या आएगा, डेल्टा की वैल्यू माइनस का Z one Z two plus Z two Z three यहाँ और Z three Z one, Z three Z one. Okay, तो हमने इसको कैलकुलेट किया। अब I one क्या आया, सेपरेशन कीजिए आप, माइनस का E one Z two plus Z three upon के अंदर माइनस का Z one Z two Z two Z three Z three Z one plus क्या आएगा E to Z three minus का Z one Z two plus Z two Z three और यहाँ Z three Z one. Okay, minus से माइनस कैंसल, I one क्या आएगा E one Z two Z three और यहाँ पर Z one Z two Z two Z three और जेड थ्री जेड वन और माइनस आएगा तो ई टू जेड थ्री और यहाँ से Z one Z two Z two Z three और Z three Z one. Okay, तो यहाँ हमने पहले वाले फिगर के अंदर I one की वैल्यू को कैलकुलेट कर लिया है। ओके, I one की वैल्यू को कैलकुलेट किया है। किस तरीके से किया, पहले लूप लगाया, दोनों के अंदर हमने कैलकुलेशन को रिमूव किया। अब ये वैल्यू हमने समीकरण नंबर ए, कौन सी समीकरण आई मेरे पास, समीकरण नंबर ए। अब हम बात करें कौन से की, फिगर सेकंड की, फिगर सेकंड, फिगर सेकंड की बात कर रहा हूं मैं। अब फिगर सेकंड के अंदर क्या करेंगे, अप्लाइंग, अप्लाई कौन सा, केवीएल। अब यहां भी देखिए अप्लाई केवीएल करेंगे। अब मेरे पास फिगर सेकंड की बात करूं तो ई वन है, यदि मैं फिगर सेकंड के अंदर यहां लिखिए आप, यदि मैं स्रोत को, यदि मैं क्या मानूं, इस स्रोत को परिपथ में ई वन धारा मानूं, ई वन को मानूं, परिपथ में ई वन प्रवाहित हो, ओके, तो केवल ई वन स्रोत ही प्रवाहित करना है हमें। तो यहां पर मेरे पास एक लूप बनेगा ई वन वाला, क्या बनेगा, लूप बनेगा। तो देखिए किस तरीके से मेरे पास इक्वेशन आएगी। I one dash को कैलकुलेट करना है, क्या करना है हमें, I one dash को कैलकुलेट। अब I one dash calculate करना है, क्या करना है, I one dash. तो I one dash किस तरीके से कैलकुलेट होगा, यदि हम ई वन डैश निकालें और E one dash upon Z one dash यानी हम ई धारा का धारा का मान क्या होता है, ई बराबर I R, और ये मेरे पास आर है। ओके, धारा बराबर वोल्टता बटे प्रतिरोध, और यदि हम यहां से प्रतिरोध कैलकुलेट कर लें, जेड डैश कैलकुलेट कर लें, तो मेरे पास क्या आ जाएगा, I dash का मान आ जाएगा। ओके, अब देखिए जेड डैश कैलकुलेट किस तरीके से करेंगे। जेड डैश, अब मेरे पास लूप है, अब देखिए लूप के अंदर Z1 जो है वो सीरीज के अंदर है, परंतु Z2 पे Z3 क्या है, पैरेलल है। ओके, तो यहां पर हमने Z1 plus Z2 जो समांतर क्रम के अंदर है वो क्या है, Z3 के अंदर, यानी पैरेलल है। तो कैलकुलेट कीजिए Z1 plus one by Z two, यहाँ one by Z three. Okay, तो Z1 आया मेरे पास, यहाँ Z2 Z3 और यहाँ आ जाएगा Z3 Z2। Okay, तो यहाँ से क्या कैलकुलेट आएगी, Z2 Z3 Z1, okay, Z1 Z2 Z3। Okay, तो यहाँ से क्या कैलकुलेशन आई मेरे पास, देखिए प्लीज आप। ओके, अब देखिए, अब यहां पर हमने कैलकुलेशन की है, कैलकुलेशन के अंदर देखिए आप, अब हमने इसको सीरीज में लाना है, तो Z1 क्या होगा, यहां पर Z2 Z3 Z2 plus Z3। Okay, तो यहां से क्या आया मेरे पास, Z2 plus Z3 Z1 Z2 Z Z1 Z3 plus Z2 Z3। तो ये मेरे पास आई Z dash की वैल्यू। ओके, Z dash की वैल्यू हमने कैलकुलेट की। अब हमें क्या कैलकुलेट करना है, I one dash. I one dash हमने क्या करना है यहाँ पर कैलकुलेट करना है। तो I one dash कैसे आएगा मेरे पास, मल्टीप्लाई करना हमें। ओके, I one dash कैसे कैलकुलेट होगा, अब I one dash क्या आएगा, ई वन डैश अपॉन के अंदर क्या है, Z one dash. E one का as it is, Z one dash मेरे पास क्या आया था, Z one Z two Z two Z three plus Z three Z one upon के अंदर Z Z two plus Z three. Okay, तो I one dash क्या आ जाएगा, E E one dash Z two plus Z three upon के अंदर Z one Z two Z two Z three Z three Z one. Okay, तो हमने I one dash की वैल्यू को कैलकुलेट कर लिया। समीकरण नंबर बी, समीकरण नंबर बी हमारे पास प्राप्त हो गई। अब हमने I one calculate कर लिया, I one dash calculate कर लिया, अब कमी किसकी रह गई, अब कमी रह गई I one double dash की। डबल डैश कहां से निकालेंगे अपन, डबल डैश निकालेंगे फिगर थर्ड के अंदर। ओके, तो इन समीकरणों को मैं क्या करता हूं, यहां पर नोट कर देता हूं ताकि हमें क्या हो, बाद में मुश्किल ना हो। ओके, तो यहां मैं इसको इरेज कर रहा हूं और यहां पर मैं वैल्यू लिख रहा हूं किसकी, समीकरण नंबर I one dash. क्या है I one dash, E one dash Z two plus Z three upon के अंदर Z one Z two Z two Z three Z three Z one. Okay, समीकरण नंबर बी।
ओके, तो ये मेरे पास है फिगर सेकंड के अंदर, स्क्रीनशॉट ले लीजिए प्लीज आप। अब हम बात करें फिगर थर्ड के अंदर। फिगर थर्ड के अंदर यदि परिपथ में E2 प्रवाहित हो, यदि क्या हो, परिपथ में E2 प्रवाहित हो, फिगर थर्ड की बात कर रहा हूं, तो हमें I2 क्या करना है, I1 double dash calculate करना है, E double dash और Z double dash. Okay, E double dash calculate कर लें और Z क्या कर लें, डबल डैश, यानी हम E2 की वैल्यू कैलकुलेट करें। यहां पर क्या आ जाए, E2 की वैल्यू। ओके, तो यहां पर हम हमारे पास क्या आएगा, E2, E2 dash. अब देखिए यहां पर Z double dash किस तरीके से कैलकुलेट होगा। अब फिगर थर्ड की बात कर रहे हैं तो यहां पर E2 मेरे पास क्या है, वोल्टेज है। अब यहां पर देखिए ये सीरीज के अंदर Z2 series के अंदर और पैरेलल कौन से होंगे, Z1 plus Z3। तो यहां पर Z double dash क्या आ जाएगा, Z2 plus Z3, Z1 plus Z1 समांतर Z3। Okay, तो यहां से Z2 और यहां पर क्या आ जाएगा, यहां पर Z1 Z3 Z1 plus Z3। Okay, तो यहां से देखिए आप Z1 plus Z3 Z1 Z2 plus Z1 Z3 Z2 Z3 और Z1 Z3। तो ये मेरे पास आ गया Z double dash की वैल्यू। ओके, तो हमें कैलकुलेट क्या करना है, E2। हमें क्या कैलकुलेट करना है, E2 calculate करना है। तो E2 देखिए, तो यहाँ पर I1 double dash क्या आ जाएगा, E2 upon Z double dash. तो यहाँ से E2 और Z double dash की वैल्यू कितनी है, Z2 plus Z1 plus, यहाँ पर वैल्यू है Z, Z1 Z2 plus Z2 Z3 plus Z3 Z1 upon के अंदर Z1 plus Z3। Okay, तो यहाँ से क्या आएगी, E2 Z1 plus Z3 upon के अंदर Z1 Z2 Z2 Z3 Z3 plus Z3 Z1, और ये आ गई मेरे पास I1 double dash की वैल्यू। समीकरण नंबर सी, समीकरण नंबर सी मेरे पास आई और मैं यहाँ पर इसको नोट कर रहा हूँ। I one double dash E, E one, यहाँ ई वन था या ई वन लिख दीजिए आप, या ई वन डबल डैश लिख दीजिए, ई टू, और यहाँ क्या आ जाएगा Z one plus Z three upon के अंदर Z one Z two Z two Z three plus Z three Z one. समीकरण नंबर कितनी है ये, समीकरण नंबर सी, समीकरण नंबर सी मेरे पास क्या हुई, प्राप्त हुई। ओके, अब देखिए हमें क्या कैलकुलेट करना था, हमें कैलकुलेट करना था I one dash का और I one double dash का योग यदि I one के बराबर है तो हम कह सकते हैं कि दो या दो से अधिक परिपथ में प्रवाहित धारा का योग परिपथ में कुल धारा के योग के बराबर है, और यही हमारी क्या है, थ्योरम है। ओके, तो अब क्या करेंगे, अब समीकरण ए, समीकरण बी और सी को जोड़ने पर समीकरण बी व सी एडिंग, ऐड करेंगे आप, कीजिए आप I one dash plus I one double dash add कीजिए आप, ई वन क्या आएगा, E one Z one plus Z three, okay, Z one Z two, यहाँ Z two Z three plus Z three Z one, okay, Z three मेरे पास क्या आ जाएगा, जेड वन आ जाएगा। ओके, अब देखिए, अब I one double dash, I one dash और I one double dash ये दोनों विपरीत हैं। क्या है, विपरीत, यानी ये I one dash और I one double dash विपरीत हैं, इसलिए I one double dash क्या होगा, नेगेटिव होगा। अब नेगेटिव का कारण मैं लिख रहा हूं, नेगेटिव क्यों होगा, क्योंकि ये क्या है, I one dash और I one double dash क्या है, विपरीत हैं। ओके, तो इसलिए यहां पर ये रिलेशन नेगेटिव होगा। अब हमने जोड़ना है तो ये माइनस का E two Z one plus Z three upon के अंदर Z one Z two Z two Z three और Z three Z one. Okay, जोड़िए आप, जोड़ने पर हमारे पास क्या आएगा, Z one Z two Z two Z three plus Z three Z one. Okay, Z three Z one, और यहां से जोड़ने पर ये हमने इस रिलेशन को जोड़ दिया है। अब जोड़ने पर हम क्या देख रहे हैं, जोड़ने पर हम यहां पर क्या देख रहे हैं, कौन सा रिलेशन देख रहे हैं, कौन से रिलेशन को हम यहां पर नोट कर रहे हैं, देखिए आप। अब यहां देखिए आप, अगर हम इन दोनों को जोड़ते हैं, जोड़ने पर हमारे पास ये पहले वाला इक्वेशन ए प्राप्त होती है, पर हम परंतु यहां देख रहे हैं Z one plus Z three है, जेड वन इसके साथ में है, यदि जेड वन को हटा दिया जाए तो मेरे पास आएगा जेड थ्री। अब इसको हटाने का तरीका क्या है, अब यदि हम I two double dash calculate कर लें, आई टू डबल डैश हम यदि पहले कैलकुलेट करते थे तो जेड वन इजीली क्या कैंसिल हो जाता और यहाँ पर क्या आ जाता मेरे पास जेड थ्री, परंतु वो भी रिलेशन आप कर सकते हैं। परंतु यहाँ देखिए आप, ए टू है वो यहाँ पर जेड टू और जेड थ्री है, जेड वन क्या है, बिल्कुल नेग्लिजेबल है, तो यहाँ से जेड टू जेड वन क्या आ जाएगा, नेग्लिजेबल। ओके, तो नेग्लिजेबल करने पर हमारे पास जो रिलेशन होगा वो क्या होगा, समीकरण ए के प्रूफ प्राप्त होगा। और हम यहां से क्या कह सकते हैं कि दोनों धाराओं में प्रवाहित धारा टोटल धाराओं के योग के बराबर है। ओके, तो यहां से क्या प्रूफ होता है, यहां से हमारे पास इक्वेशन क्या आ गई, I one dash plus I one double dash is equal to I one. तो यही हमें क्या करना था, प्रूफ करना था।
यही हमें क्या करना था, प्रूफ करना था। ओके, तो मुश्किल नहीं है। हमने क्या किया, सबसे पहले थ्योरम की स्टेटमेंट क्या थी, स्टेटमेंट को आपने बड़े तरीके से पढ़ना है। यदि दो या दो से अधिक प्रति परिपथ हो मेरे पास, उसमें कुल धाराओं का योग जो है कुल धारा के योग के बराबर है, यानी इस परिपथ में बहने वाली धारा, इस पे बहने वाली धारा कुल परिपथ में बहने वाली धारा के योग। यदि क्या है, यदि हम उनके जो जनित्र हैं उसके परिपथ को, आंतरिक परिपथ को स्थानांतरित कर दें, हम ट्रांसफर कर दें। ओके, ये हमने स्टेटमेंट पढ़ी थी। अब हमने सर्व सर्वप्रथम फिगर फर्स्ट के अंदर I one calculate किया, फिगर सेकंड के अंदर I one dash calculate किया, फिगर थर्ड के अंदर I one double dash calculate किया। यदि इन दोनों के योग I one के बराबर हमारे पास प्राप्त होता है, और यही हमारे क्या है, अध्यारोपण का सिद्धांत, superpostion theorem कहलाती है। ओके, तो आज के लेक्चर में सिर्फ इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में हम superpostion theorem के एग्जाम्पल को पढ़ेंगे। ओके, तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा, और यदि मेरे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि आने वाली सारी वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी विद्यार्थियों तक पहुंच पाए। इलेक्ट्रॉनिक्स से संबंधित, बीएससी फाइनल से संबंधित संपूर्ण पाठ्यक्रम आपके इस यूट्यूब चैनल पर उपलब्ध हैं। आप इस यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर सारे के सारे लेक्चर्स को लगा सकते हैं। ओके, तो आज के लेक्चर में सिर्फ इतना ही। Thank you all of you.